आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो प्रश्न क्या दिया है कि ए रुपये 500 की पूंजी से एक व्यापार शुरू करता है, दो महीने बाद बी व्यापार में चार सौ रुपये निवेश करता है, व्यापार शुरू होने के छह महीने बाद सी क्या करता है, आठ सौ रुपये लगाकर सम्मिलित हो जाता है। यदि वर्ष के अंत में कुल लाभ चार सौ चौवालीस हो तो प्रत्येक का लाभ ज्ञात करना है। तो हमारे पास जो लाभ का अनुपात आता है वह क्या आता है, समय गुणा पूंजी के अनुपात से आता है। यानी जितना समय जित तक जितनी पूंजी हमारे पास निवेश रहेगी उससे हमारा लाभ आएगा। अगर मैं यहाँ से देखूँ ए अनुपात बी अनुपात सी का लाभ किस अनुपात में आएगा, तो ए ने जो पूंजी निवेश की वह क्या की 500 की और पूरे वर्ष के लिए की, तो 12 माह लिख लेता हूँ मैं इसको। तो बी ने जो किया देखो दो महीने बाद आया, यानी समय तो क्या रहा उसका दस माह, और उसने पूंजी कितनी निवेश की 400, और सी क्या हुआ व्यापार शुरू होने से छः महीने बाद आया, यानी छः महीने के लिए कितना निवेश किया उसने 800। तो हमारे पास अगर इनका अनुपात देखें तो बारह पाँच साठ, ये क्या हो गया हमारे पास छः हज़ार, ये क्या हो गया चार हज़ार, तो आठ छः अड़तालीस सौ, यहाँ पर हमारे पास सॉरी छः था, आठ छः अड़तालीस सौ, क्योंकि छः माह लिया था हमने तो समय हमारे पास क्या आ गया था छः आ गया था। तो यहाँ से देखो हमारे पास अगर मैं अनुपात निकालूँ तो क्या आएगा, अनुपात निकाल जीरो से जीरो काट देते हैं हम, दो जीरो ये काट दी, ये भी काट दी और ये काट दी। अब चार से काटते हैं पंद्रह चौके साठ, चार ढाई चालीस, चार एकम चार बारह छत्तीस बारह चौके अड़तालीस, ये आ गया हमारे पास। तो पंद्रह अनुपात दस अनुपात बारह में क्या होगा, हमारा जो लाभ है वह बटेगा। अगर मैं इसका योग करूं पंद्रह दस व बारह का, ये हमारे पास क्या आएगा, ये हमारे पास सैंतीस आ जाएगा। यानी अगर चार सौ चौवालीस के मैं सैंतीस भाग करूं तो उसमें से हमारे पास किसके ए के कितने भाग होंगे, पंद्रह भाग होंगे, यानी चार सौ चौवालीस सत्रह व पैंतीस, ये हमारे पास क्या आ जाएगा। देखिए हम ज्ञात करके, तो ये हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास आया बारह गुणा पंद्रह, पंद्रह दूना तीस हासिल तीन, पंद्रह एक पंद्रह तीन अठारह, एक सौ अस्सी, यानी ए का भाग एक सौ अस्सी हमारे पास देखो कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ए में, तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी, एक सौ बीस व एक सौ चौवालीस। यदि हमें ज्ञात करना हो तो कैसे करेंगे हम, जहाँ पर हमने पंद्रह से गुना किया दस व बारह से गुना करके बी व सी का भी ज्ञात कर सकते हैं।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।